So hello everyone, welcome back to another new video. आज के इस वीडियो पे मैं आप लोगों को wazirx में आईएनआर यानी कि इंडियन रुपीस deposit करने का latest process लाइव करके दिखाने वाला हूँ। वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, बिना स्किप करे अंत तक जरूर देखना। तो चलिए आज के इस इंपॉर्टेंट वीडियो को करते हैं स्टार्ट। ओके, तो गाइज अभी के टाइम पे deposit करने का जो latest process है वो पहले मैं आप लोगों को बताऊंगा, उसके बाद मैं लाइव भी करके दिखाऊंगा। इसमें आप लोगों को आसानी होगा समझने में और आप लोग ईजिली deposit कर पाओगे। ओके, तो deposit करने के लिए सबसे पहले जो बैंक आपने रजिस्टर किया है wazirx पे, उसी बैंक अकाउंट से आपको wazirx के बैंक अकाउंट पर पेमेंट करना है, ठीक है। और पेमेंट आपको I M P S, N E F T या फिर आर टी जी एस के थ्रू करना है और मोबाइल बैंकिंग या फिर नेट बैंकिंग के थ्रू करना है। आप कोई भी यू पी आई ऐप्स जैसे फ़ोन पे, गूगल पे यूज़ नहीं कर सकते हो। अगर आप यू पी आई ऐप्स के थ्रू पेमेंट करते हो तो वो 15 डेज़ के अंदर रिफंड आ जाएगा आपके बैंक अकाउंट पर। तो मेक श्योर कि पेमेंट करते वक्त आप मोबाइल बैंकिंग या नेट बैंकिंग के थ्रू ही पेमेंट करना, जिसका प्रोसेस मैं आगे चल के बता भी दूंगा। तो उम्मीद करता हूँ सबसे पहला पॉइंट आप लोग समझ गए हैं कि रजिस्टर्ड बैंक अकाउंट से wazirx के बैंक अकाउंट पर पेमेंट हमें करना है, जितने भी अमाउंट हम deposit करना चाहते हैं। और wazirx का बैंक डिटेल्स कहाँ पे मिलेगा, जैसे आप deposit के ऑप्शन पे जाओगे और फर्स्ट ऑप्शन पे आप जाओगे स्टैंडर्ड deposit पे, तो वहीं पे शो बैंक डिटेल्स का ऑप्शन मिलता है, उस पर क्लिक करते ही आपको wazirx का बैंक डिटेल्स दिख जाएगा, ठीक है। वो डिटेल्स आपको ऐड करके सिंपली उसी पे आपको पेमेंट करना है। ओके, तो जैसे आप पेमेंट सक्सेसफुली कर लेते हो उसके बाद आपको क्या करना है, तो उसके लिए सिंपल सा फिर से आपको deposit के पेज पे आना होगा और स्टैंडर्ड deposit के ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर देखोगे तो आपको जो है मोड सेलेक्ट करना पड़ेगा कि कौन से मोड के थ्रू आपने पेमेंट किया था, I M P S, R T G S वगैरह, तो वहाँ पे सेलेक्ट करना है। उसके बाद अमाउंट सेलेक्ट करना है कि कितने अमाउंट आप deposit किए हो। उसके बाद यू टी आर या फिर ट्रांजैक्शन I D select करना होता है। जब भी आप पेमेंट सक्सेसफुल हो जाता है तो लास्ट पेज पे ही आपको यू टी आर या फिर ट्रांजैक्शन I D show हो जाता है। सिंपल सा वो आपको I D डालना होता है और डेट आपको डालना होता है, ट्रांजैक्शन डेट। ये डाल के जैसे आप टर्म एंड कंडीशन पे ओके करके सबमिट करोगे, आपका अमाउंट कुछ ही टाइम के अंदर जो है deposit हो जाता है wazirx में। तो ये पूरा प्रोसेस है अभी के टाइम पे wazirx me deposit करने का। उम्मीद करता हूँ आप लोग समझ गए होंगे, लेकिन अभी मैं लाइव करके दिखाऊंगा तो और भी क्लियर आप हो जाओगे और आप लोग ईजिली deposit कर पाओगे। ऑलराइट, तो deposit करने के लिए सिंपल से आपको wazirx एप्लीकेशन ओपन करना है और फंड्स के ऑप्शन पे आना है। यहाँ पर I N R wallet पे जैसे आप क्लिक करोगे तो नीचे आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, deposit और विड्रॉ। आपको सिंपल सा deposit के ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद कुछ ऐसा पेज आता है, मैंने आप लोगों को बताया कि यहाँ पे आपको स्टैंडर्ड deposit पे क्लिक करना होगा, लेकिन यहाँ पे देखोगे तो नीचे और एक ऑप्शन है जहाँ पे फ़ी नहीं लगते, wazirx p2p। तो p2p के थ्रू किस तरीके से deposit करना है अगर आपको नहीं पता है तो नीचे डिस्क्रिप्शन पे मैं उस वीडियो का भी लिंक डाल दूंगा, वो वीडियो देख के आप p2p के थ्रू भी आसान तरीके से deposit कर सकते हो। तो इस वीडियो पे हम लोग स्टैंडर्ड डिपॉजिट्स के बारे में बात कर रहे हैं, तो आपको सिंपल सा स्टैंडर्ड डिपॉजिट्स पे क्लिक करना होगा। तो यहाँ पे एक नोटिस आ जाता है, यहाँ पे सिंपल सा लिखा हुआ है कि आपको यूपीआई ऐप्स जैसे फ़ोन पे, गूगल पे, पेटीएम वगैरह से deposit नहीं करना है, नहीं तो आपका अमाउंट जो है वो 15 डेज़ में रिफंड आ जाएगा, वो सक्सेसफुली deposit नहीं होगा, ठीक है। आपको केवल नेट बैंकिंग या मोबाइल बैंकिंग के थ्रू ही deposit करना है। तो यहाँ पे सिंपली आपको I acknowledge this पे क्लिक करना है।
तो उसके बाद सबसे पहला प्रोसेस मैंने क्या बताया था आपको, यहाँ से आपको wazirx के बैंक डिटेल्स लेना है और वो डिटेल्स आपके नेट बैंकिंग या मोबाइल बैंकिंग पर ऐड करना है। तो जैसे आप यहाँ पे शो बैंक डिटेल्स पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे wazirx का आपको बैंक डिटेल्स मिल जाता है, ठीक है। ये डिटेल्स को आपको कॉपी करना है। कॉपी करने के लिए देखोगे तो साइड पे एक आइकन बना हुआ है, उस पर जैसे आप क्लिक करोगे तो वो जो है कॉपी हो जाएगा, ठीक है। जैसे नाम हमें कॉपी करना है तो नाम के पास पे जो आइकन बना है उस पर क्लिक करेंगे तो नाम हमारा कॉपी हो जाएगा। वैसे ही जैसे अकाउंट नंबर लेना है तो साइड पे क्लिक करेंगे, कॉपी हो जाएगा, ठीक है। इस तरीके से सारा डिटेल्स हमें यहाँ से कॉपी करना है और अपने मोबाइल बैंकिंग या फिर नेट बैंकिंग पर जाके वो ऐड करना है। अभी ये डिटेल्स ऐड करने का प्रोसेस बिल्कुल सेम है हर एक बैंक का, लेकिन हर एक बैंक का एप्लीकेशंस जो है वो अलग होते हैं। जैसे स्टेट बैंक का योनो एसबीआई है, एक्सिस बैंक का एक्सिस मोबाइल है, बैंक ऑफ बड़ौदा का बीओबी है। वैसे हर एक बैंक का जो अलग-अलग अपना मोबाइल बैंकिंग ऐप होता है। तो वो मोबाइल बैंकिंग ऐप आपको ओपन करना है और वहाँ पे जैसे आप सेंड मनी में या फिर ट्रांसफ़र मनी पे क्लिक करोगे तो वहाँ पे पाई ऐड करने का ऑप्शन आता है। ऐड पाई पे क्लिक करके ये डिटेल्स आपको ऐड करना है। या फिर अगर आपको नेट बैंकिंग के थ्रू आता है ट्रांसफ़र करना तो आप नेट बैंकिंग भी यूज़ कर सकते हो। तो मैं आप लोगों को मोबाइल बैंकिंग के थ्रू deposit करने का प्रोसेस बता रहा हूँ। तो सपोज़ करो मेरे पास एक्सिस बैंक है तो मैं एक्सिस मोबाइल एप्लीकेशन ओपन करूँगा, ठीक है। तो मैं ओपन कर लेता हूँ। तो हमने यहाँ पे अपना एक्सिस मोबाइल एप्लीकेशन ओपन कर लिया है। आपका भी जो बैंक है उसका जो मोबाइल बैंकिंग एप्लीकेशन है वो ओपन करना है, लॉगिन करना है और वहाँ पे आपको सेंड मनी के ऑप्शन पे जाना है। जैसे आप सेंड मनी के ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो आपको सामने कुछ ऐसा पेज आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो, आप जिनको भी पेमेंट सेंड किए हो पहले उनका ट्रांजैक्शन आपको यहाँ पे शो होता है और ऐड पाई का ऑप्शन आपको मिल जाता है। तो सिंपली आपको ऐड पाई के ऑप्शन पे क्लिक करना होगा और यहाँ पे देखो तो एक्सिस बैंक पाई है या फिर अदर बैंक पाई है वो आपको सिलेक्ट करना होता है। तो जो बैंक है वो आप देख लेना wazirx का, ठीक है। तो वो एक्सिस बैंक नहीं है तो सिंपली हम यहाँ पे अदर बैंक पाई पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे payee name, nick name, account number, confirm account number, IFSC code सब कुछ मिल जाता है, ठीक है। तो ये हमें यहाँ पर डालना होगा और ये सब कुछ कहाँ पे मिलता है हमें deposit के पेज पे। जैसे हम शो बैंक डिटेल्स पे क्लिक करते हैं वहाँ पे सारा डिटेल्स हमें मिल जाता है wazirx का, राइट। तो वो सिंपल सा कॉपी करके पेस्ट करना है। अभी मैं दिखा भी देता हूँ। तो wazirx के पेज पे जाते हैं तो सबसे पहले हमें नेम डालना है। तो नेम के पास पे जैसे हम क्लिक करेंगे तो कॉपी हो जाएगा नाम। उसके बाद हम अपने मोबाइल बैंकिंग एप्लीकेशन पे जाएंगे और वहाँ पे हम नेम पे जाके ये पेस्ट कर देंगे, ठीक है। इस तरीके से बाकी के जो डिटेल्स है, nick name, account number, confirm account number और आईएफएससी कोड डालना है और ऐड पाई पे क्लिक करना है। तो ये हम डिटेल्स कॉपी पेस्ट कर लेते हैं। तो देखिए हमने सारा डिटेल्स यहाँ पे ऐड कर दिया है, आपको भी ऐड कर लेना है। निक नेम वहाँ पे नहीं रहता है तो निक नेम आप अपने हिसाब से डाल सकते हो। तो मैंने यहाँ पे wazirx standard deposit डाल दिया ताकि आगे चल के हमें जो है समझने में आसानी हो हर और हम डायरेक्टली इस पर पे कर सकते हैं। एक बार जैसे आप पाई डिटेल्स ऐड कर लेते हो तो बार बार आपको ऐड करने की ज़रूरत नहीं होती है, डायरेक्ट आप इस पर जाके पे कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे उसके बाद आपको सिंपली ऐड पाई पे क्लिक करना है। जैसे आप ऐड पाई पे क्लिक करोगे तो एक बार जो है पूरा डिटेल्स आ जाएगा, तो वो डिटेल्स आपको ज़रूर से एक बार चेक करना है। उसके बाद आपको कंफर्म पे क्लिक करना है।
उसके बाद आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी आएगा, सिंपल सा वो ओटीपी डालना है और कंफर्म ओटीपी पे क्लिक करना है। तो कंफर्म ओटीपी पे क्लिक करने के बाद आप देख सकते हो जो हमारा पाई है वो सक्सेसफुली ऐड हो जाता है। अब पाई ऐड होने के बाद कुछ बैंक में जो है थर्टी मिनट या वन आवर या थ्री आवर तक का टाइम देता है, उसके बाद आप ट्रांसफ़र कर सकते हो। तो ऐसा अगर होता है तो आपको वहाँ पे नोटिफिकेशन शो हो जाएगा कि कितने टाइम बाद आप ट्रांसफ़र कर सकते हो। हमारे यहाँ पे कोई भी नहीं आया एक्सिस बैंक का, तो हम डायरेक्टली अभी deposit कर सकते हैं। ओके, तो deposit करने के लिए डायरेक्ट आप यहाँ पे पेमेंट कर सकते हो। तो और अदरवाइज़ आप बैक भी आओगे, जैसे फिर से सेंड मनी के ऑप्शन पे जाओगे तो वहाँ पे आपको नीचे पे ही जो है डिटेल्स दिख जाएगा। ऑल पाइज पे जैसे आप क्लिक करते हो तो जो भी पाइज आपने ऐड कर रखा है वो आपको शो हो जाएगा। तो मैंने यहाँ पे देखो अभी न्यूली ये ऐड किया है wazirx standard deposit, तो ये आ चुका है। ठीक है, तो सिंपल से आपको उस पर क्लिक करना होगा और यहाँ पे पे का ऑप्शन मिल जाता है नीचे, तो सिंपल सा पे के ऑप्शन पे क्लिक करना। हर एक बैंक का जो है प्रोसेस सेम ही है, सेम तरीके से ही आपको करना होगा, राइट। अभी यहाँ पे आपको अमाउंट सेलेक्ट करना है कि कितना अमाउंट आप deposit करना चाहते हो। तो यहाँ पे मिनिमम एक हज़ार और मैक्सिमम दस लाख तक है अभी के टाइम पे, तो वो उस हिसाब से आप अपना अमाउंट यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना। ओके, तो मैं यहाँ पे एक हज़ार deposit करके आप लोगों को दिखाता हूँ। तो उसके लिए सिंपली अमाउंट पे हम एक हज़ार डाल देते हैं और उसके बाद देखो जैसे मैंने बताया था पेमेंट मोड सेलेक्ट करना होता है, तो इसी पेज पे आपको मोड सेलेक्ट करना पड़ेगा। आप I am P S से करना चाहते हो, एन ई एफ टी से करना चाहते हो, तो जो भी करना चाहते हो आपको सेलेक्ट करना पड़ेगा। अगर I am P S से करते हो तो वो इंस्टेंटली आपका ट्रांसफ़र हो जाता है, लेकिन उस पर कुछ चार्जेस भी लगते हैं दो तीन रुपये का, ठीक है, वो देख लेना आप। अगर आपको एन ई एफ टी से भी करना है तो आप कर सकते हो। तो मैं I am P S से ही करके आपको दिखाता हूँ। तो सिंपल से आपको I am P S पे क्लिक करके प्रोसीड पे क्लिक करना है। प्रोसीड पे क्लिक करने के बाद आप देख सकते हो जैसे मैंने बताया था I am P S पे थोड़ा चार्जेस लगता है, तो एक हज़ार में हमें यहाँ पे ढाई रुपये का चार्ज लगे हैं। आप दूसरे मोड से करोगे तो आपको कुछ भी चार्ज नहीं लगते। उसके बाद सिंपल सा देखो यहाँ पे कंफर्म पे क्लिक करना है और आपको अपने एम पिन डाल के कंफर्म करना है। ओके, तो हमने सक्सेसफुली ट्रांसफ़र कर दिया है अमाउंट। जब भी आप कंप्लीट कर लोगे तो वहाँ पे एक सक्सेसफुल का मैसेज आएगा जहाँ पे सारा डिटेल्स आपको शो होगा, ठीक है, यूटीआर या फिर ट्रांजैक्शन आईडी, कितना अमाउंट आप सेंड कर रहे हो, वो सब कुछ आपको शो हो जाएगा, ट्रांजैक्शन डेट वगैरह, राइट। तो वो पेज में ही आपको डिटेल्स मिलता है, उसको सिंपल से आपको wazirx के पेज पे डालना है। तो मेरा वो पेज कट हो चुका है, तो मैं यहाँ पे हिस्ट्री पे जाकर भी अपना ये सारा डिटेल्स देख सकता हूँ। तो जैसे रिसेंट ट्रांजैक्शन पे जाता हूँ, आप यहाँ पे देख सकते हो एक हज़ार दो रुपया हमारा यहाँ पे अभी पेमेंट सक्सेसफुल हुआ है। यहाँ पे सारा डिटेल्स हमें दिख रहा है, I am P S के थ्रू हमने पेमेंट किया था और जो ट्रांजैक्शन आईडी है वो भी आपको यहाँ पे दिख रहा है। ट्रांजैक्शन आईडी या यूटीआर या फिर रेफरेंस आईडी, ये बारह अंक का होता है, राइट। तो यहाँ पे देख सकते हो बारह अंक का हमारा ट्रांजैक्शन आईडी शो हो रहा है, साइड पे डेट भी शो हो रहा है। तो ये सारा डिटेल्स हमें फिल करना है wazirx के पेज पे।
तो जैसे आप wazirx me deposit के ऑप्शन पे आओगे, स्टैंडर्ड deposit पे क्लिक करोगे, I acknowledge this पे क्लिक करोगे, यहाँ पे देखोगे तो आप मोड ऑफ पेमेंट आपको सिलेक्ट करना है। तो हमने I am P S से किया था तो I am P S हम सिलेक्ट कर रहे हैं। उसके बाद आपके अकाउंट डिटेल्स यहाँ पे आपको शो होगा, ठीक है, जो डिटेल्स आपका रजिस्टर्ड है wazirx में और इसी से आपको पेमेंट करना है। तो मैंने यहाँ पे आप मेरा डिटेल्स आ चुका है। अभी कितना अमाउंट deposit किया है और यू टी आर और डेट, और उसके बाद हमें टर्म एंड कंडीशन पे ओके करके सबमिट करना है। तो अमाउंट हमने एक हज़ार दिया था तो एक हज़ार हम यहाँ पे सिलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद यू टी आर या ट्रांजैक्शन I D हम वहाँ से जो है कॉपी पेस्ट कर देते हैं। तो हमने यहाँ पे यू टी आर या ट्रांजैक्शन I D भी डाल दिया है, ठीक है। जब यहाँ पे ट्रांजैक्शन I D डालोगे तो आप अच्छे तरीके से मैच कर लेना, उसके बाद ही यहाँ पे डालना। उसके बाद आपको डेट डालना है, तो डेट यहाँ पे नौ तारीख का ही है। उसके बाद आपको यहाँ पे टर्म एंड कंडीशन पे ओके करना है और सबमिट पे क्लिक करना है। तो जैसे आप सबमिट पे क्लिक कर दोगे तो यहाँ पे आपको deposit पेंडिंग का शो हो जाएगा, ठीक है। ये यूजुअली कुछ ही टाइम के अंदर आपके बैंक पर क्रेडिट हो जाता है और ज़्यादा से ज़्यादा ये 24 आवर तक टाइम लेता है। 24 आवर के अंदर डेफिनेटली आपका अमाउंट सक्सेसफुली deposit हो जाएगा अगर सही तरीके से आपने सारा प्रोसेस फॉलो किया है। और अगर कुछ भी गलती करते हो आप तो आप टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। deposit नहीं होता है तो 15 डेज़ के अंदर आपके बैंक पर जो है ये रिफंड कर दिया जाता है। और उसके बाद भी अगर आपके बैंक पर भी नहीं आता है तो सिंपल से आपको क्या करना है, कस्टमर केयर से कॉन्टैक्ट करना है wazirx के, तो आपका प्रॉब्लम का सोल्यूशन डेफिनेटली हो जाएगा। तो सिंपल सा यहाँ से हम क्लोज़ कर देते हैं ये टैब को और बैक आते हैं और देखते हैं कब तक हमारे अमाउंट जो है deposit होता है। ओके, तो गाइस फाइनली कुछ ही घंटे के अंदर हमारा पैसा यहाँ पे सक्सेसफुली deposit हो चुका है। आप लोग I N R wallet पे देख सकते हो। तो जैसे आप I N R wallet पे क्लिक करोगे ट्रांजैक्शन हिस्ट्री पे आपको अपने अमाउंट जो है वो शो हो जाएंगे। देख सकते हो सबसे ऊपर जो है deposit सक्सेसफुल दिख रहा है एक हज़ार रुपये का, ठीक है। तो बिल्कुल इसी तरीके से आपको अभी के टाइम पे wazirx पे स्टैंडर्ड deposit के थ्रू deposit करना है। उम्मीद करता हूँ आप लोग समझ गए होंगे। कुछ भी समझने में दिक्कत आ रहे होंगे तो कमेंट पे ज़रूर पूछना। और अगर बाई चांस आपके अमाउंट नहीं आते हैं चौबीस घंटे के बाद भी, तो आपको क्या करना है, बेसिकली wazirx के कस्टमर सपोर्ट से कांटेक्ट करना है। उसके लिए ऊपर थ्री लाइन पे क्लिक करेंगे वहाँ पे, और नीचे तरफ आपको हेल्प एंड सपोर्ट का ऑप्शन मिल जाता है, वहाँ से जाके आप कस्टमर सपोर्ट से कांटेक्ट कर सकते हैं I N R deposit regarding, ठीक है। अगर आपको नहीं पता है कैसे करना है कस्टमर सपोर्ट से कॉन्टैक्ट, कमेंट पे पूछना, मैं उसका भी वीडियो आप लोगों के लिए बना दूंगा। तो आज के लिए इतना ही, मिलता है आप लोगों से नेक्स्ट और एक इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ।